Welcome to another pick a card reading. आज पिक अ कार्ड रीडिंग करते हैं। वन टू थ्री, आपके पास थ्री पाइल्स है। पहला पाइल है जिसमें स्टार रिप्रेजेंट करता है holy spirit. Pile number two Christmas tree Jesus Christ को रिप्रेजेंट करता है। पाइल नंबर थ्री मदर मैरी को रिप्रेजेंट करता है और एक ब्यूटीफुल सेंटा क्लॉज है। तो आपको एक मिनट लीजिए और ध्यान दीजिए कि आप कौन सी पाइल चूज करेंगे आज वन टू थ्री। और तीनों पाइल में आज आपको बहुत सारे miracles और ब्लेसिंग्स मिलने वाले हैं from Mother Mary, Jesus Christ and Holy Spirit. So तीनों का आशीर्वाद लेते हुए आज Christmas स्पेशल रीडिंग करते हैं। देखते हैं कि ये हमारे एसेंडेड मास्टर्स और जो हमारी देवी देवता हैं, ये हमारे एंजल्स हैं, ये आज हमें क्या ब्लेसिंग्स देने वाले हैं और Christmas में हमें हमारे जीवन में क्या miracles लेके आने वाले हैं। तो शुरू करते हैं विदाउट एनी देरी। तो जो भी है वन टू थ्री, आपके पास तीन पाइल्स हैं, फिर से बता देती हूँ। वन जो है स्टार को रिप्रेजेंट करता है, टू जो है वो Christmas ट्री को रिप्रेजेंट करता है, तो मैं Christmas ट्री यहाँ रख देती हूँ और सेंटा क्लॉज भी यहाँ रख देती हूँ। तो आज हम शुरू करते हैं पाइल नंबर वन, जिसने भी स्टार चूज किया है, और टू और थ्री को हटा देते हैं और देखते हैं कि क्या आपकी रीडिंग है, क्या आपके स्टार्स कहते हैं आपके लिए। तो ये है पाइल वन, जिसने भी स्टार को चूज किया है। तो देखते हैं होली स्पिरिट क्या कहता है। तो फर्स्ट होली स्पिरिट कहता है कि एक्सपेक्ट मिरेकल। जिसने भी ये कार्ड चूज किया है उनके जीवन में मिराकुलस रिजल्ट आने वाले हैं, बहुत ज़्यादा चमत्कार होने वाले हैं इस हफ्ते में। तो miracles will occur naturally and spirit has your back. कहने का अर्थ भगवान आपके पीठ पीछे बिल्कुल आपके सामने खड़े हैं और देखते हैं कि आपके जीवन में क्या आज चमत्कार होने वाला है। जिसने भी नंबर वन को चूज किया है, ये स्टार को चूज किया है। तो मैं अपने डेक में से ये वाला जो टैरो डेक है उसमें से आपके लिए कुछ कार्ड्स निकालती हूँ। देखते हैं आपका वीक कैसे जाएगा, आपका स्टार्ट ऑफ द वीक। तो मैं आपके सामने ये शफल कर रही हूँ। तो ये निकले हैं आपके लिए कुछ कार्ड्स। देखते हैं start of the week, end of the week और मिडल ऑफ द वीक आपके लिए क्या कार्ड्स निकलते हैं। क्वीन ऑफ कप्स और सिक्स ऑफ पेंटिकल्स। तो तीन डिफरेंट सूट के कार्ड निकले हैं, यानी कि प्रोफेशनल लाइफ और मटेरियलिस्टिक लाइफ और आपकी भावनाओं के लिए कार्ड निकला है। नंबर निकला है सिक्स सिक्स और क्वीन का निकला है, यानी कि बारह छः छः।
तो छह नंबर वीनस का प्रतीक है, यानी कि वाकई में आपके जीवन में मटेरियलिस्टिक बेनिफिट्स आने वाले हैं। आप अपने जीवन में एट द प्रेजेंट मोमेंट जो भी आपके पास कुछ एक्सेस में है उसका आप दान कर रहे हैं, वो आपका विद्या का दान हो सकता है, नॉलेज का, एफर्ट का। So this week, present moment and the present week is going to become marvellous. You are going to give something which is excess in you. आपके पास जो भी ज़्यादा है उसका आप दान देंगे। और क्वीन ऑफ कप्स कहता है कि पिछला हफ्ता या जो भी पिछले बार जो घटनाएं हुई, आपको लगता है कि आपके इर्द गिर्द कुछ नेगेटिव भावनाएं थी, नेगेटिव लोग थे, जिसके कारण आपकी कुछ जो है दिनचर्या अच्छी नहीं गई, तनाव में गया, स्ट्रेस में गया। तो पास्ट वीक जो था वो स्ट्रेस में गया, पर प्रेजेंट जो है आगे अच्छा जाएगा। ये आप कुछ ना कुछ दान करते हुए दिख रहे हैं। और सेलिब्रेशन का टाइम है फ्यूचर में, आपका प्रमोशन, आपका प्रोजेक्ट बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल हो रहा है, आपको नया प्रोजेक्ट की तैयारी करने की ज़रूरत है इस समय। तो आप विजयी घोषित हो रहे हैं। जिस भी कार्य में आपने अपना सहयोग दिया था, अपना एफर्ट दिया था, तो आपका फ्यूचर जो है सिक्स ऑफ वॉन्ड्स कहता है कि आप कुछ भी कुछ सेलिब्रेट कर रहे हो, चाहे वो आपका बिजनेस हो, चाहे आपकी फैमिली लाइफ हो, तो सेलिब्रेशन दिखता है। आप बर्थडे, एनिवर्सरी कुछ भी सेलिब्रेट कर सकते हैं। तो ये सेलिब्रेशन का कार्ड है सिक्स ऑफ वॉन्ड्स। तो ये थी आज आपकी तीन रीडिंग जो टैरो कार्ड से थी, वन, टू एंड थ्री। अब आप, अब हम देखते हैं आपके ऑरिकल कार्ड्स क्या कहते हैं, और उसके बाद फिर हम देखेंगे आपके चार्म्स और आपके लिए क्या बोनसेस हैं। तो मैंने आपके लिए कुछ ऑरिकल कार्ड सेपरेट किए हैं, देखते हैं वो क्या कहते हैं। तो ये हैं आपके ऑरिकल कार्ड्स। तो देखते हैं पहला कार्ड क्या निकलता है। पहला कार्ड है मेक अ डिसीजन। तो आपको इस समय डिसाइड करने की ज़रूरत है, इंपॉर्टेंट डिसीजन, यानी आपके लिए कोई जीवन में नया चुनाव करने की ज़रूरत है। आपके जीवन में कुछ ऐसे राय आ रहे हैं जहां आप चुनाव करेंगे, कुछ आ, अच्छा चूज़ करने के लिए आपके लिए पास आ रहा है, आपको वहाँ खुशी मिलने वाली है। आप डिज़र्व करते हैं प्यार को भी और कुछ थॉट्स को भी। तो आपके जीवन में कुछ ऐसे मेजर थॉट्स आ रहे हैं जिनके लिए आपको दो रायों में हैं, चाहे तो वो जॉब का चुनाव हो सकता है या बिजनेस का है या एजुकेशन का, आपके बच्चों के एजुकेशन को लेकर आपके पास दो चॉइसेस हैं। तो you have to make a decision. तो डिसीजन का कार्ड निकला है पहला, तो आप वाइज डिसीजन लीजिए। अगर आपसे डिसीजन नहीं लिया जा सकता तो आप दूसरों से भी सलाह मशवरा करके, हेल्पलाइन से भी हेल्प लेकर, गूगल से भी हेल्पलाइन लेकर भी आप सॉल्व कर सकते हैं। अगला कार्ड आया है मूनस्टोन का। मूनस्टोन क्या कहता है?
मूनस्टोन का क्या कार्ड कहता है? मूनस्टोन कहता है आपको ड्रीम्स के बारे में। तो जो भी आपके सपने आते हैं कि क्या आप उनको याद करते हैं, ड्रीम्स में आप उन साइकिल्स को देखते हैं, अपने पैटर्न्स को स्टडी कर पाते हैं, क्या वही वही ड्रीम्स आ रहे हैं? तो क्या देखिए, शरीर में कभी भी एक दर्द हो या बीमारी हो, वो हमें कुछ ना कुछ संकेत देती है। तो वो क्या संकेत देने की कोशिश कर रही है? बीमारी जो होती है वो डिजीज़ नहीं होती, वो एक बून होता है। वो आपको बताती है कि आपके पास जो शरीर है, शरीर का एहसास कराती है। बिना दर्द के तो ये जीवन ही नहीं है, और दर्द रहने से आपको पता चलता है कि आपके पास भी ये शरीर है। अगर आपको दर्द को समझना है तो हर दर्द की एक फ्रीक्वेंसी होती है, उस फ्रीक्वेंसी के हायर फ्रीक्वेंसी से उसको ट्रीट करना पड़ता है। जब आप दर्द से जूझ रहे हैं तो वहाँ पर आप उसको धन्यवाद दे सकते हैं, आप उन, उनको स्वस्थ मान सकते हैं। जब आप इस तरह करते हैं तब आपका दर्द जो है चला जाता है। तो जो आपके लिए आज स्पिरिट एनिमल जो आया है वो ये वाला मौत है या कीड़ा है, ये बताता है कि आपको अपने स्वप्नों पर ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि सपने क्या हैं, वो आपके सेल्फ नॉलेज के लिए एक टूल है। टूल यानी कि औजार हैं, वो आपको बताते हैं आप किस दिशा में जा रहे हो। अगर तो आपको बुरे सपने आते हैं तो आप वो जागृत करना चाहता है कि ये समय आ गया है कि आप अपने आध्यात्म को जगाएं। आध्यात्म को जगाने का अर्थ है जब आप डीप मेडिटेशन करते हैं तब आप जान पाते हैं कि आपको ये सपने क्यों आए। तो इस बार देखिए एंजल्स जो हैं वो हमें क्या miracles दे रहे हैं, क्या ब्लेसिंग्स हैं उनकी तरफ से। तो ये तीन कार्ड्स हैं एंजलिक ब्लेसिंग्स की तरफ से, और आपके जीवन में क्या miracles होने वाले हैं। तो देखिए ये कार्ड्स निकले हैं, three of Ariel, five of Ariel and two of Michael. फिर से डिसीजन का कार्ड आया है, आपको दो राय हैं, बार बार यही चीज़ आ रही है, तो बहुत ही ज़्यादा सिंक्रोनिसिटी हो रही है। मेक अ डिसीजन, दो तराजू, अभी दो ये, इसका ये अर्थ है कि आप ऐसे दो राय वाई जंक्शन पर खड़े हैं जहां आपको कुछ चूज करने के लिए दिया जा रहा है कि कौन सी चीज़ बेटर है, और आप डिसाइड नहीं कर पा रहे क्योंकि दोनों ही आपको लगता है कि ये स्टार्टिंग में अच्छा है, ये बाद में अच्छा फल देगा। तो आप एक काम कीजिए, जब आप इस तरह की दुविधा में हो तो अपने सीनियर से, पूर्वजों से या किसी अच्छे बुजुर्ग से जो इस राह पे चल चुका है उससे, आप गुरु से, मेंटर से आप इसके बारे में सलाह ले सकते हैं और वो आपको बताएंगे कि सही दिशा क्या है, या फिर आप मंदिर में भी जाकर इसका निवारण कर सकते हैं। फिर से डिसीजन का कार्ड आया है। फिर आपको इस बार अनएक्सपेक्टेड वेल्थ, miracles क्या आने वाले हैं आपके जीवन में, कुछ टाइमली आपको कहीं से धन की पूर्ति होने वाली है। और जब आप वो चीज़ें करने लगेंगे जिससे आप प्यार करते हैं तो आपकी पर्सनालिटी में ग्रोथ होगा और आपको बहुत ही ज़्यादा कोऑपरेटिव मैनर में कोई ना कोई आपको हेल्प करता हुआ मिलेगा। और फाइव ऑफ एरियल ये भी कहता है कि आपको कहीं दूर जाने की ज़रूरत नहीं, आपके इर्द गिर्द ही पैसे के बहुत सारे सॉल्यूशंस हैं और आपकी जितनी भी भविष्यवाणी जिसने भी की है वो अभी पूरे होने का टाइम आ गया है, आपके जीवन में धन संपत्ति आने वाली है। तो ये है three of Ariel and five of Ariel का कार्ड। आपका नेक्स्ट कार्ड क्या कहता है देखिए। तो नेक्स्ट कार्ड है लायनस का, यानी कि आप अपनी जो इंटीग्रिटी है, यानी कि आपकी इंडिविजुअलिटी, जब भी आपको कोई बात मिले या कोई इम्पोर्टेंट चीज़ मिले किसी के बारे में तो आपको उसको अपने तक ही सीमित रखना है। अगर वो पॉजिटिव है तो आप उसको स्प्रेड करिए और अगर वो नेगेटिव है तो अपने तक ही सीमित रखिए। तो इसको कहते हैं इंटीग्रिटी। आप अपने सबॉर्डिनेट्स की तारीफ़ कर सकते हैं, उनको सराह सकते हैं। तो जीवन में, हर एक के जीवन में चैलेंजेस आते हैं। तो ये लायन ये भी दिखाता है कि इस समय आपको बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेंथ और करेज की ज़रूरत है। आपको बिल्कुल एक शेर की तरह अपने जीवन के समस्याओं के प्रति जूझना है तो करेज के साथ, स्ट्रेंथ के साथ, क्योंकि एडवर्सिटी सबके जीवन में आती है। तो यही जीवन में रियल परीक्षा है कि आप अपने जीवन की समस्याओं को किस तरह संभालते हैं और किस तरह इस करेजियसली फेस करते हैं। तो ये है एडवर्सिटी का कार्ड। नेक्स्ट आपके लिए मैसेज है अपने कम्युनिकेशन स्किल्स को इम्प्रूव करना। जैसे ही कम्युनिकेशन स्किल हमारी नेगेटिव से पॉजिटिव से न्यूट्रल से लेकर मिराकुलस होती है, हम अच्छा सोचने लेते मेरे जीवन में बहुत कुछ अच्छा हो रहा है, मेरा स्वास्थ्य अच्छा हो रहा है, मेरी किडनी अच्छे फंक्शन कर रही है, मेरे पैनक्रियाज अच्छे इंसुलिन हार्मोन जनरेट कर रही है। अगर आप इस तरह स्वस्थ भाव से अच्छा सोचें शरीर के बारे में, तो शरीर के मन को भी ऐसा संदेश मिल जाता है कि वो अच्छा करेगा और अच्छा महसूस करेगा। जब भीतर से अनुभूति होती है अच्छा होने की, अच्छा करने की, तभी वाकई में नेचर भी हमारा साथ देता है और हमारा जो है माइंड बॉडी एंड सोल इस तरह अलाइन होता चला जाता है। मैं माइंड बॉडी सोल अलाइन ये एक एक्सरसाइज करवाती हूँ। आप अपनी कंसल्टेशन बुक कर सकते हैं, जिसमें हम ये तीनों चीज़ों को एक अलाइन कैसे लेके आ सकते हैं इसके बारे में भी सिखाते हैं। तो ये छोटी छोटी वर्कशॉप्स होती हैं हमारे यहाँ, तो आप उनको भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये थी ग्रुप नंबर वन की रीडिंग। आशा करती हूँ आपको ये रीडिंग पसंद आई होगी, आपके टैरो कार्ड रीडिंग और ओरेकल रीडिंग के साथ। तो ये थी ग्रुप नंबर वन की रीडिंग। अब हम देखते हैं आपके लिए कुछ बोनसेस और चार्म्स और क्या आपके लिए निकला है। तो पहला आपके लिए चार्म निकला है, आपके जीवन में कोई ना कोई ऐसा व्यक्ति आने वाला है जो आपसे छोटा होगा और आपके जीवन में बहुत कुछ बदलाव लेके आने वाला है। फिर आया, फिर से एक सिक्स आया है, यानी कि आपके जीवन में बहुत ही ज़्यादा गुड इमोशंस, गुड प्रमोशन आने वाला है। तो somebody takes care a warm interest in you.
अब आपको कुछ नया करने की ज़रूरत है और समथिंग डिफरेंट तो आपको यूनिवर्स की तरफ से मैसेजेस हैं। You have more options than you realise universal messages हैं। Do something new और एफर्मेशन आपके लिए आया है क्यूरियोसिटी यानी कि meeting new people I remember what a treasure trove of opinion interest stories they are जब नए लोगों को मिलते हैं, एक आश्चर्यजनक की स्थिति बनती है, क्यों यार इसमें भी इतना कुछ है, इतना खजाना है, ये ये व्यक्ति में इतनी नॉलेज है। तो अब आपको उनके नॉलेजेस को एम्ब्रेस करने की ज़रूरत है, उनसे कुछ सीखने की ज़रूरत है। तो हमेशा हमें आश्चर्य बनाए रखिए जीवन में कि क्या आप सीख सकते हैं और क्या नहीं। एक फ्रूट जो आपके लिए इस समय बहुत ज़्यादा फ़ायदे करेगा वो है apple and the fruit which you should avoid ये जो आया है वो है बनाना क्योंकि बनाना में ग्लाइसेमिक इंडेक्स ज़्यादा होता है, ये आपका मोटापा भी ज़्यादा करता है। जो लोग पतले हैं, बहुत ही थिन हैं, वेट को बढ़ाना चाहते हैं, उनको एप्पल को खाना चाहिए, ये सॉरी बनाना का शेक बना के दूध में डाल के खाना चाहिए, इससे वेट गेन होता है। नहीं तो an apple is the best fruit you can take. फिर आता है कुछ गुड हैबिट्स। गुड हैबिट्स में रात को ब्रश करना एक one of the best thing है ये अपने ओरल हाइजीन को। जितने ज़्यादा आप टीथ्स और अपने दांतों का ख्याल रखेंगे, आपकी बैक एक की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व होंगी। अगर आपके दांतों में दर्द रहेगा तो आपके लोअर बैक में भी दर्द रहेगा, क्योंकि दांतों का सीधा संबंध पीठ की समस्या या क्रोनिक प्रॉब्लम से रहता है। डायबिटीज़, बीपी, ये सब दांतों से भी रिलेटेड हैं। तो अगर आप अपने दांतों का अच्छे से ख्याल रहेंगे तो हाइपरटेंशन और डायबिटीज़ जैसे बीमारी में आपका ये है। और हंसना और सबसे जल्दी उठना, चार, साढ़े चार, पाँच बजे अगर आप उठ सकें तो healthy wealthy makes a man. कुछ खेल जो आप देखते हैं या ये खेलों के बारे में जानना चाहते हैं या जानकारी रखते हैं वो है हॉकी और दूसरा है बास्केटबॉल। ये दोनों गेम्स आप खेल सकते हैं। कभी बॉल के साथ खेलिए, कभी आप इन गेम्स को देखिए। गेम्स को देखने से भी आपके हार्मोनल लेवल जो है वो बढ़ जाता है। तो ये दो गेम्स हैं, या तो इनको आप देखते हैं या इनके बारे में अच्छा सोचते हैं। अब हम निकालते हैं आपके कुछ एंजल नंबर्स और कुछ चार्म्स। तो ये थे आपके बोनसेस और टिप्स, आपको अच्छे लगे होंगे कार्ड वन के लिए। अब हम देखते हैं आपके लिए क्या चार्म्स आए हैं, क्या आपके लेटर्स आए हैं और क्या आपके आ, वो आए हैं, देखते हैं। तो पहला नंबर आया है आपका एंजलिक नंबर वन और दूसरा है एटी एट। तो 88 नंबर आपके लिए एक नई स्पिरिचुअलिटी का पोर्टल खोलने वाला है। आप थोड़ा सा अध्यात्म में इंटरेस्ट लेंगे तो आपको बहुत कुछ अपने बारे में, जैसे ड्रीम एनालिसिस है, आप ड्रीम एनालिसिस कर पाएंगे। और अब आप यूनिवर्स आपको ये सब संकेत दे रहा है, जब भी सपने आए तो अध्यात्म की उन्नति की तरफ प्रोग्रेस करिए। अपने आध्यात्मिक जर्नी को स्टार्ट करने के लिए ये नंबर वन है, start your spiritual life, you are born again. आज जिस दिन आप मेडिटेशन करना शुरू हो जाते हैं उस दिन आपका एक बर्थडे केक कटता है, आप स्पिरिचुअली बॉर्न होते हैं। नंबर एट एट भी ये दिखाता है मटेरियलिस्टिक वेल्थ का इकट्ठा करना ही जीवन का उद्देश्य नहीं, परंतु हमें इस धरती पर आध्यात्म उन्नति करने के लिए, आपकी सोल की प्रोग्रेस के लिए भेजा गया है। तो सोल के गिफ्ट्स को इकट्ठा करिए। सोल में बहुत सारे गिफ्ट्स होते हैं, जैसे कि टेलीपैथी आपको गिफ्ट मिलता है, एस्ट्रल ट्रैवल गिफ्ट मिलता है, आपको ड्रीम्स मिलते हैं और कोइंसिडेंसेस होने लग जाते हैं, मैजिक्स होने लगते हैं, एंजल्स आपको भगवान दिखने लगते हैं, दुर्गा सरस्वती के दर्शन होते हैं। तो ये सब जो है आध्यात्मिक उन्नति के गिफ्ट्स हैं, इनको आपको अभी संजोने का समय आ गया है। तो be little bit of spiritual in your life. तो अगला है आपके लिए, अगला चार्म है आपके लिए एक घड़ी है, एक ये है मून और स्टार परफ्यूम, यानी कि छः नंबर वीनस का प्रतीक। आपको ज़रूर परफ्यूम लगा के कहीं बाहर जाना चाहिए, इससे आपका शुक्र स्ट्रांग होता है। देखिए थर्ड आई के लिए आपको संकेत आ रहा है, यानी कि आपको मेडिटेशन करने की ज़रूरत है। थर्ड आई ओपनिंग का संकेत है। जब भी आप मेडिटेट करें आपका तीसरी आंख या आपको एक्स्ट्रा सेंस और एक्स्ट्रा विजन मिलने के चांसेस हैं। आपको कहीं ना कहीं से कोई मैसेज आने वाला है, ब्यूटीफुल मैसेजेस, आपको टेलीफोन मिला है। आपके सोल के लिए आप प्रोग्रेस करने के लिए आपको एक और संकेत मिला है, वो है स्वैन, यानी कि प्यूरिटी आपको लाने की ज़रूरत है आपके जीवन में। आपके जीवन में जैसे ही प्यूरिटी आती है आप और भी ज़्यादा मिरेकुलस थॉट की तरफ बढ़ते हैं। तो कुछ लेटर्स आए हैं। दूसरा चार्म आया है एक और स्टार, यानी कि मैंने कहा था सिक्स ऑफ वॉन्ड्स, और आपका जो वो था वो भी एक स्टार था, आपने स्टार से ही स्टार्ट किया। तो फिर से एक स्टार देखिए, क्या कोइंसिडेंसेस हैं, फिर से एक स्टार आया है और आप इस बार फेमस होने वाले हैं, आपको कोई स्टार मेडल कुछ भी मिलने वाला है। तो कोई भी लेटर्स देखिए, ये किसी का नाम हो सकता है जो आपका अटेंशन ग्रैब करना चाहता है। तो आप देखिए आपको कोई वीआईपी ट्रीटमेंट मिलने वाला है, तो मेरे को तो वीआईपी वर्ड दिखा, तो वीआईपी हो सकता है। आप कुछ सिप करके पी रहे हैं, किसी चीज़ का स्वाद बड़ा चाव से ले रहे हैं, तो वो ये हो सकता है, किसी ब्रांड का नाम हो सकता है। आप कोई कपड़े खरीद रहे हैं इस ब्रांड के, तो M O L E mole आया है वर्ड, तो ये किस आपके चेहरे पर कोई मोल है या आप इसका इसका ट्रीटमेंट करा रहे हैं या इसको छुपाने के लिए आप कोई ना कोई ऐसा फाउंडेशन या क्रीम लगाते हैं। तो ये देखिए, ये कुछ वर्ड्स आए हैं। M O L E mole हो सकता है, L O V E love, कोई आपको लव कर रहा है, ये, ये आपका अटेंशन ग्रैब कर रहा है। तो जिससे आप प्यार करते हैं शायद वही आपको कोई मैसेज भेजना चाहते हैं, आप कोई चाय सिप कर रहे हैं। देखिए ये हैं कुछ लेटर्स आपको दिख रहे होंगे। तो आपके पास लेटर्स आए B L M I V E O I P S, आपको टेलीफोन मिला है, स्टार मिला है, स्वैन मिला है, घड़ी मिली है, आप पंक्चुअलिटी की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। तो ये थे ग्रुप नंबर वन के चार्म्स और ये तो आशा करती हूँ आपको ये रीडिंग पसंद आई होगी। और अब हम ग्रुप नंबर वन के लिए एक वो करते हैं। नहीं, नहीं आ पाएगा तो छोड़ दीजिए। अब हम बढ़ते हैं पाइल नंबर टू, जिसने भी ये Christmas ट्री को चूज़ किया और जीसस क्राइस्ट को चूज़ किया। ठीक है, तो पाइल नंबर टू जिसने भी टू चूज़ किया है और जीसस क्राइस्ट को चूज़ किया है, तो उनके लिए फॉरगिवनेस यानी कि आपको किसी को माफ़ करने की ज़रूरत है। तो कार्ड निकला है, you are on the truth path of light and forgiveness, father healing is possible at this time. आप या तो गिल्ट फील कर रहे हैं, आपके जीवन में कुछ ऐसा हुआ है जिसकी वजह से आप अपने आप को गिल्टी फील कर रहे हैं। तो आपके लिए देखते हैं क्या कार्ड्स निकले हैं। तो देखते हैं हमारे टैरो कार्ड से, ये वाले डेक से आपके लिए स्टार्ट ऑफ द वीक और एंड ऑफ द वीक क्या निकलते हैं। फिर आपके ऑरेकल कार्ड से रीडिंग करते हैं, फिर देखते हैं आपके चार्म्स और क्या आएगा फाइल। तो पहला कार्ड निकला है नाइट ऑफ वॉन्ड्स, दूसरा निकला है कप्स का और तीसरा कार्ड है आपका पेज ऑफ वॉन्ड्स। यानी कि फ्यूचर में आपके जीवन में कोई एक इमेच्योर पर्सन ऐसे आने वाला है जो आपकी हेल्प करने वाला है आपके बिजनेस में। आ, ये एक सबॉर्डिनेट अच्छे नॉलेज वाला हो सकता है, ये शायद आपको कुछ एआई के कुछ टर्म सिखाने वाला है। सो पेज ऑफ वॉन्ड्स ये शो करता है though he is immature but quite intelligent. ये आपके बिजनेस को स्टेबिलिटी देगा, इसके, इसके ग्रोथ और इस, इसकी प्रॉस्पेरिटी की वजह से जो है आपने इसको हायर किया है और ये आपके प्रोजेक्ट में है चार चांद लगा सकता है। तो प्रोफेशनल फ्रंट पर ये व्यक्ति आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ्रूटफुल हो सकता है। एट प्रेजेंट आपको अपने न्यू इमोशंस के ऊपर काबू रखने की ज़रूरत है। और न्यू इमोशंस कुछ भी हो सकते हैं। आपके जीवन में कोई नया साथी आया है, नया लव आया है, कोई नया रिश्ता आया है, तो उसको आपको अभी संभालने की ज़रूरत है। तो आपके लिए एस ऑफ कप्स यानी न्यू फीलिंग्स, न्यू ये। इस समय पास्ट में जो आपके जीवन में हुआ है वो है बहुत सारे थॉट्स, बहुत ज़्यादा क्योस, आप कुछ डिसाइड ही नहीं कर पा रहे थे, आपका मन ऐसा हो रहा था, आपको माइग्रेन, सर दर्द, हेडेक बहुत कुछ हो रहा था, आपको ये समझ में नहीं आ रहा था कि आपका दिमाग इतना तेज़ क्यों भाग रहा है, क्यों इतना एंग्जाइटी हो रही है या घबराहट हो रही है। कोई ना कोई ऐसा घटना आपके जीवन में घटा है जिसकी वजह से आप अपने आप को इतना इनसिक्योर फील कर रहे थे। तो ये थे आपके पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर। अब हम देखते हैं कुछ आपके एंजलिक कार्ड्स क्या थे, तो आपको देखते हैं। ये हैं आपके कुछ एंजलिक कार्ड्स। तो पहला कार्ड जो आपका निकला है वो है ये। तो कार्ड जो निकला है वो है आपके लव्ड वंस जो है, जैसे कि आपका हार्ट्स का ये कप्स का कार्ड आया था, तो आप ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा चिंतित थे रिलेशनशिप को लेकर, आपकी फीलिंग्स को लेकर। तो ये था आपका एस ऑफ कप्स। तो एस ऑफ कप्स जो है वो कहता है आपके रिलेशनशिप के ऊपर, आपकी भावनाओं के ऊपर। तो your loved ones are safe, जिनके प्रति आप बहुत ज़्यादा घबराहट महसूस कर रहे थे किसी की हेल्थ को लेकर, तो वो बिल्कुल ही ठीक हैं। ये जिस जगह पर भी हैं वो वहाँ सेफ़ हैं, भगवान ने उनको प्रोटेक्ट कर रखा है और वो बिल्कुल सेफ़ हैं। ये मैसेज आया है, बिल्कुल एंजलिक मैसेज है कि आपके लव्ड वंस जो हैं वो बिल्कुल ही सेफ़ हैं। आपके पास जो भी है, आप एक्सपेक्ट करिए, क्या एक्सपेक्ट करिए कि जब भी मेरे जीवन में कुछ ऐसी भावनाएं आए, एंग्जाइटी की भावनाएं, तो मुझे घबराना नहीं चाहिए, अननेसेसरी अपनी फीलिंग्स को नहीं बढ़ाना चाहिए। जितनी ज़्यादा नेगेटिव फीलिंग्स को आप एनर्जी देंगे, फोकस देंगे, वो उतनी ही बढ़ती चली जाएंगी। तो हमारे साथ और भी लोग जुड़ गई हैं, सीता जी हैं और दीप्ति जी हैं, तो थैंक यू वेरी मच। और फिर अब हम देखते हैं आपके लिए क्या ब्लेसिंग्स आए हैं। तो आप परफेक्शन की तरफ बढ़ रहे हैं, जिसने भी पाइल नंबर टू चूज़ किया है। आपकी फीलिंग्स बहुत ही सेंसिटिव इमोशनल व्यक्ति हैं, जिसने भी कार्ड नंबर टू, छोटी छोटी फीलिंग्स और छोटे छोटे रिश्तेदारों के प्रॉब्लम्स की वजह से आप घबरा जाते हैं। आपके फीलिंग्स या मूड्स बहुत जल्दी स्विंग्स होते हैं, ये शो करता है। तो ये ट्राइबोलाइट मतलब आपको धैर्य रखने की ज़रूरत है, केकड़े की तरह भागना नहीं, इधर उधर रेस्टलेस नहीं होना और आप वीकनेस नहीं क्रिएट करना। जैसे ही आप रेस्टलेस की भावना लेके आते हैं, आपकी बॉडी जो है वीक होती रहती है। तो इस हफ्ते जिन्होंने भी ये पाइल नंबर टू चूज़ किया है, उनके जीवन में एंजलिक Miracles और ब्लेसिंग्स क्या आने वाली हैं। तो ती-, तीनों दो वायलेट कार्ड निकले हैं और तीसरा ग्रीन, यानी कि आपका हेल्थ का कार्ड निकला है। आपके जीवन में बहुत बड़ी बड़ी घटनाएं घटने वाली हैं। तो आने वाले सप्ताह में आप ये देखेंगे कि जिसे कहते हैं ना, हम सपनों में सोचते हैं कि घोड़े पर बैठकर कोई राजकुमार आएगा और वो हमारी समस्याओं को दूर करेगा। उसी तरह ये भी ऐसे ही लगता है कि आपके प्रोफेशनल लाइफ में कोई ऐसा नया व्यक्ति आपकी एंट्री करेगा जो आपकी समस्याओं का समाधान कर सकता है। वो व्यक्ति कोई भी हो सकता है, आपको एक घर दिलाने वाला हो सकता है, आपको एआई सिखाने वाला हो सकता है, आप कोई कोर्स कर रहे हैं वो आप एक नया टीचर हो सकता है, एक पोस्टमैन हो सकता है आपके लिए मैसेज लेके आने वाला। तो ये व्यक्ति कोई भी हो सकता है जो आपकी हेल्प करेगा। वो हेल्प किसी भी दिशा में होगी, वेब डिज़ाइनिंग में होगी, कोई प्रोजेक्ट में होगी, कोई आइडिया देने में होगी, वो आपका फ्रेंड, सलाहकार, गाइड, फिलोसफर कोई भी होगा। तो ये आपके जीवन में एक नयापन आने वाला है, नया थॉट, नई फीलिंग्स और नया व्यक्ति। तो इस समय आपको अपने एम्परर, एम्परर का मतलब चार नंबर यानी कि स्टेबिलिटी को दिखाता है। इस समय चारों दिशाओं में देखने की ज़रूरत है कौन सी दिशा मेरे लिए अनुकूल है। सो, जैसे टेबल होता है, फोर लेग्स होते हैं, तो इसी तरह आपको स्टेबल रहने की ज़रूरत है, चारों दिशाओं पर नज़र रखने की ज़रूरत है और आपके एम्बिशियस प्लान्स, चार दिशाएं यानी मेंटली, फिजिकली, स्पिरिचुअली और इमोशनली, इन चारों दिशाओं को आपको बैलेंस और स्टेबल रखने की ज़रूरत है। तो Miracles वहीं आएंगे जब आप इनमें स्टेबिलिटी एस्टैब्लिश कर पाएंगे। तो ये कार्ड कहता है ट्वेंटी नंबर, आप कोई जगह पे जा रहे हैं जहां आपको ये जगह बहुत पसंद आ रही है तो न्यू प्लेस में जा सकते हैं आप, एक कमरे को रेनोवेट कर सकते हैं। तो समथिंग न्यू आपके जीवन में कुछ नया आने वाला है, एक दु-, नई दुकान, नया दुकान का उद्घाटन, या आप भले ही अपने इस कमरे को डेकोरेट करने के लिए कोई नया शोपीस ही लेके आए जिससे कि उस कमरे की सुंदरता बढ़ रही है। वो कर्टन हो सकता है, ड्रेस मटेरियल हो सकता है। आपके जीवन में आपको एनहांस करने के लिए, आपके वार्डरोब को एनहांस करने के लिए आप कोई नई चीज़ लेके आ रहे हैं। तो anything new is coming, new beginning, new dress, new house, new shop, new business. तो कुछ भी आपके जीवन में नया हो सकता है। वो भले ही एक छोटा सा रिंग हो सकता है, ऑर्नामेंट हो सकता है, एक नया बर्तन हो सकता है, रसोई का कोई उपकरण हो सकता है अगर आप गृहिणी हैं। तो something new is coming into your life. So अगला कार्ड आपके लिए जो आया है वो है जिराफ, यानी कि आपको अ, दूसरे पर्सपेक्टिव से चीज़ों को देखने की ज़रूरत है। Wide, tall and seeing the overview. Overview मतलब जब भी कोई जीवन में एक घटना घट जाए उसके बाद उसको ओवरव्यू देखना। कल मेरे साथ आप देखें, आप सोचिए कि आप एक व्यक्ति जो हैं एक दीवार की कोने से अपने आप को देख रहे हैं, तो कल आप क्या कर रहे थे, कल जो आपने किया वो अनुरूप था सिचुएशन के या अगेंस्ट था। तो आपको उसमें ओवरव्यू लेने की ज़रूरत है। चेयर एक्सरसाइज भी कर सकते हैं आप, ये देख सकते हैं आप सही थे या वो सही था, या आप गलत थे या वो गलत था। तो आपके पास अगला कार्ड आया है मैजिक मैनिफेस्टेशन। जो आप सोचेंगे, जैसे आपके विचार होंगे वैसे ही आपकी रियलिटी क्रिएट होगी। तो ये बहुत ही ब्यूटीफुल गॉडेस हैं और आपके प्रति जो आया है, आप देखिए जब ओवरव्यू लेते हैं, क्या आप उसमें गिल्ट में थे या आप कुछ, आपने कुछ ऐसा गलत काम किया, शायद आपने झूठ ही बोला हो तो गिल्टी हैं। तो अब आप इस गिल्ट को कैसे निकालेंगे? आप अपने आप को कहेंगे ये मेरे लिए एक लेसन था, लर्निंग लेसन था, उस समय पे मैंने अपनी मन और बुद्धि से जो भी डिसीजन लिया वो उस समय के लिए ठीक था और अब मुझे कोई रिग्रेट नहीं है। ऐसे कहकर आप उस गिल्ट से दूर हो सकते हैं। जीवन में बहुत बार सुखद अनुभव होते हैं और हमें उस चीज़ के लिए बहुत ही ज़्यादा खुशी होती है, पर ध्यान देने की ज़रूरत है कहीं ये खुशी जो है प्राइड में ना बदल जाए, आपको उसी चीज़ का अहंकार या घमंड ना हो। तो ये थी पाइल नंबर टू वालों के लिए रीडिंग। आशा करती हूँ आपको ये टैरो रीडिंग पसंद आई होगी जिसने भी पाइल नंबर टू चूज़ किया है। तो अब देखते हैं आपके लिए क्या चार्म्स निकलते हैं, क्या आपके लिए कार्ड्स निकलते हैं। तो देखते हैं पाइल नंबर टू के लिए। तो आपके लिए गोल्डन कार्ड निकला है किंग ऑफ ये, यानी कि बहुत ही ज़्यादा पैसा, आपको कोई एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी या कोई आपके घर में बुजुर्ग हैं जो आपको कुछ धन देने वाले हैं, तो आपके लिए जो कार्ड निकला है किंग का निकला है। और दूसरा आपके लिए जो निकला है वो है फाइव ऑफ हार्ट्स, यानी कि jealousy of some ill will people around you. कोई लोग आपसे जलते हैं, आपके इर्द गिर्द कुछ जलन के लोग हैं। फिर आपके लिए जो एफर्मेशन का कार्ड निकला है, मैंने पहले ही कहा ये पाइल नंबर टू जो है बहुत ही इमोशनल पीपल हैं और बहुत ही सेंसिटिव हैं। तो आपके लिए जो निकला है embracing sensitivity means you are savouring one of the coolest aspect of being alive, और you could tune into and enjoy the incredible gifts around you, the taste of an orange, sounds of the forest, texture. इन सब भावनाओं के ऊपर आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। छोटी-छोटी भावनाएं, छोटी-छोटी भावनाएं आपको बहुत ज़्यादा खुश भी दे, खुशियाँ भी दे सकती हैं। तो इस समय आपको क्या फ्रूट खाने की ज़रूरत है? तो आपके लिए आया है पोमोग्रेनेट। ये फ्रूट खाने से आपका खून बढ़ता है, हीमोग्लोबिन बढ़ता है। यह फ्रूट बहुत ही ज़्यादा हार्ट के लिए अच्छा है। और रेड कलर जो है मंगल का प्रतीक है, आपके अंदर धैर्य को बढ़ाता है। जब भी आप रेड फ्रूट खाते हैं मार्स को रिप्रेजेंट करता है, आपकी फायर एनर्जी को रिप्रेजेंट करता है। क्या फ्रूट अवॉइड करने की ज़रूरत है? इस समय आपको वाटरमेलन को अवॉइड करने की ज़रूरत है। और आपके पास क्या हैबिट्स होनी चाहिए और क्या आपको करने की ज़रूरत है? तो योगा निकला है, थोड़ा-थोड़ा पाँच या दस मिनट या आधा घंटा अपने शरीर के लिए कुछ योगासन करिए जिसने भी पाइल चूज, चूज़ किया है। इससे आपको बहुत ही ज़्यादा शांति, शरीर लाइट होता चला जाएगा और आपको एक अजीब सा हैप्पीनेस मिलेगा। जो लोग फिट हैं वो टेनिस भी खेल सकते हैं, वो भी उतना ही योगा के इक्वलेंट है। तो आपके लिए जो कार्ड निकला है टेनिस और योगा। कुछ यूनिवर्स की मैसेजेस हैं, कीप it simple, और ये हमेशा ज़रूरी नहीं कि आप ही सही हो। It is not only about being right. यही जिराफ का संदेश है कि ओवरव्यू देखिए, हर बार ज़रूरी नहीं कि आप ही सही हैं, आप भी गलत हो सकते हैं और गलती आपकी है तो इसको एक्स, ये करिए, मैं एक्सेप्ट करिए कि हाँ मैंने गलत किया, हाँ आप हामी भरे, I am sorry I did the mistake. इससे कभी भी आप छोटे या बड़े नहीं होते, पर हमारी ईगो इसको अलाउ नहीं करती। Early to bed early to rise कहा जाता है। तो जो रिश्तों में आपको लगता है खटास आ गई है तो वहाँ पर आपको सोशल डिस्टेंस रखने की ज़रूरत है। तो मेंटल सोशल डिस्टेंस पहला आया है और दूसरा गुड हैबिट्स में सोने के लिए आया है। आप पाँच छः घंटे चैन की नींद सोइए, इससे आपका स्ट्रेस भी दूर होगा। तो ये थे आपके बोनसेस। आशा करती हूँ पाइल नंबर टू आपको ये बोनसेस पसंद आए होंगे। तो पाइल नंबर टू जिसने भी जीसस को चूज़ किया था, अब हम देखते हैं आपके चार्म्स क्या आए हैं और आपको क्या रीडिंग आई है। आपको दिख रहा होगा। तो आपके पास दो एंजलिक नंबर्स हैं, three and eleven, very good. आपके पास भी एक घड़ी आए, यानी कि आप अलार्म या पंक्चुअल या घड़ी को बार बार देखते हैं, ऐसा लगता है आपके लिए समय कटता नहीं है या समय बहुत जल्दी भागता है। आपके लिए दोनों ही रूप में अच्छा नहीं है। तो घड़ी को अपने साथ रखिए, time should go along with you. जो भी आप करें आपको लगना चाहिए यार मैंने अपना टाइम को अच्छे से यूटिलाइज़ किया। तो मैं आपके लेटर्स निकाल दूँ। ये लेटर्स किसी का भी नाम हो सकते हैं जिसको आपका ध्यान आकर्षित करने की ज़रूरत है। तो आप लेटर्स देखिए, आपको कुछ भी कुछ वर्ड बनता हो तो देख सकते हैं। और आपके लिए जो नंबर आया है वो है इलेवन। इलेवन एक एंजलिक नंबर है। ये कहता है कि इस समय का बिल्कुल करेक्ट टाइम है। अगर आपको अपने लाइफ में कुछ भी एक्सपेंशन की ज़रूरत है तो आपको चारों फील्ड में एक्सपेंशन करने की ज़रूरत है। आप you are born to shine. और जो दूसरा एंजलिक नंबर आया है थ्री, वो ये बताता है पार्टनरशिप का नंबर है, मरकुरी ये नंबर है तीन नंबर। आपका जुपिटर गुरु का नंबर है, गुरु की सलाह लेना, गुरु से मिलना, तो ये भी बताता है ये एक परफेक्ट टाइमिंग है। तो आपके जो लेटर्स आए हैं वो मेरे को दिख रहा है हैट है, यानी कि आप अपने आप के सर को प्रोटेक्ट कर रहे हैं या सर के लिए माइग्रेन के लिए या किसी से स्पेशलिस्ट या किसी से सलाह ले रहे हैं, तो ये आपके लिए वर्ड आया है। तो आप देखिए ए टी एट या कहीं बैठ रहे हैं, सिट एंड सैट हो सकता है। आपको लग रहा है कि एस I N सिन या गेन हो सकता है, आपको मटेरियलिस्टिक बेनिफिट मिलने वाले हैं, आप किसी से मिलने वाले हो। तो आपके लिए जो है कुछ आप अखरोट, बादाम, इस चीज़, ऐसे चीज़ें खा रहे हैं। आपके लिए स्क्विरल आया है, आप हेल्दी फूड खा रहे हो। अगेन ग्रेप्स प्रॉस्पेरिटी को दिखाता है आपके जीवन में, अनएक्सपेक्टेड वेल्थ आ रहा है, एंजलिक ब्लेसिंग और प्रोटेक्शन आपके पास है, तो ये एंजल आई है आपके पास। घड़ी आया है, जैसे मैंने आपको कहा पंक्चुअलिटी, ट्रांसफॉर्मेशन, बटरफ्लाई। कहीं का आपको कई बार लगता है कि मेरे जीवन में स्टक है, तो ये ताला स्टकनेस को रिप्रेजेंट करता है। स्टेबिलिटी, चार पैर आए हैं, आपको और गुलाब का फूल या फूल आया है, यानी कि आपको नेचर के पास कुछ ना कुछ टाइम स्पेंड करने की ज़रूरत है। तो आशा करती हूँ ये आपको चार्म्स, मेरे कुछ लेटर्स, इस तरह की रीडिंग आपको बहुत पसंद आती है। ज़रूर कमेंट करके बताइए किस तरह आपको ये रीडिंग्स लगती हैं मेरी। जो भी मैं आप टूल्स और कार्ड्स और ऑरेकल रीडिंग करती हूँ, क्या आपको इसमें वाकई में मज़ा आता है? मुझे ये करने में बहुत मज़ा आता है और आशा करती हूँ जितना मज़ा मुझे आया आपको भी पॉइंट नंबर टू को देखने में उतना ही मज़ा आया होगा। तो अब हम बढ़ते हैं पाइल नंबर थ्री की तरफ, जिसने भी सेंटा क्लॉज को चूज़ किया। तो ये पाइल नंबर थ्री है और ये आपका सेंटा क्लॉज। तो सेंटा क्लॉज क्या प्रतीत है? आपके जीवन में गिफ्ट्स को लेके आता है, सेंटा क्लॉज खुशियों को लेके आता है। तो जिसने भी तीन नंबर को चूज़ किया है तो उनके लिए मदर मेरी क्या मैसेज देती हैं? ये आपके जीवन में प्यार और खुशियाँ आने वाली हैं। Let go of the need to be right, choose peace, mother's healing is possible. यानी अपनी मम्मी को रिस्पेक्ट करिए, जिनकी भी मम्मी यहाँ है। अगर आपके लाइफ में आपकी माँ नहीं है तो आप मौसी से प्यार रख सकते हैं, अपनी बड़ी सिस्टर से प्यार रख सकते हैं जो माँ समान है, तो उनको आप रिस्पेक्ट दीजिए, उनसे रिलेशनशिप अच्छे बनाइए, रिस्पेक्टफुल रिलेशन बनाइए। कहते हैं जब भी आप माँ को रिस्पेक्ट देते हैं दो नंबर को, तो आपका मून उतना ही स्ट्रांग होता है, आपका चंद्रमा जो है बहुत ही अच्छा होता चला जाता है। और चंद्रमा अच्छा होने का कारण है आपका इमोशनल बैलेंस होना। जब भी इमोशनल बैलेंस करना हो, आप अपने रिश्तों में माँ को रिस्पेक्ट देना शुरू करिए, चंद्रमा आपका उतना ही स्ट्रांग होता चला जाएगा। अब आते हैं आपकी रीडिंग देखते हैं कि आपके लिए आ, क्या रीडिंग है इस डेक से। तो पाइल नंबर थ्री के लिए देखते हैं, start of the week, end of the week, कैसा रहेगा आपका ये हफ्ता। तो पाइल नंबर थ्री देखते हैं। तो पहला कार्ड निकला है ये, दूसरा ये और तीसरा ये। तो आपके लिए भी एक नाइट ऑफ वॉन्ड्स निकले हैं। नाइट ऑफ वॉन्ड्स यानी कि स्ट्रैटेजी, प्लानिंग के साथ आप चीज़ों को बड़े धैर्य से देखते हैं। फ्यूचर आपका बहुत ही ज़्यादा स्ट्रैटेजिक प्लानिंग वाला, मटेरियलिस्टिक कैलकुलेशन वाला रहता है। आप बहुत ही मेहनत करते हैं। एट ऑफ वॉन्ड्स आपका प्रेजेंट में मेहनत को दिखाता है, यानी कि आप प्रोफेशनल लाइफ में बहुत ही ज़्यादा स्ट्रैटेजी और ये रहता है। प्रेजेंट में आप बहुत ही ज़्यादा आप डिवाइड करके चलते हैं, दोनों के बीच में एक बहुत बड़ी गहरी रेखा है आपके लाइफ में, पर्सनल और प्रोफेशनल। आप दो दोगले इंसान हैं, आप अलग-अलग दोनों में अपने व्यक्तित्व को निभाते हैं। एक व्यक्तित्व आपका घर का है, एक व्यक्तित्व आपका बाहर का है। So this shows a dual personality.
आप घर में कुछ और और बाहर कुछ हैं तो एक आप एक रूपता नहीं मेंटेन करते। इसी के कारण आपके जीवन में, आपके माइंड में, आपके शरीर में बहुत सारे कॉन्फ्लिक्टिंग थॉट्स रहते हैं, क्योंकि आप घर में एक अथॉरिटी, एक डोमिनेंस को रिप्रेजेंट करते हैं और बाहर जो है वहाँ पर एक बॉस के अंडर आप काम करते हैं। तो कहीं ना कहीं आपका माइंड बॉडी सोल जो है अलाइन नहीं होता, ये कार्ड शो करता है। तो लवर का कार्ड आप आपके रिश्तों को निभाने के लिए बहुत प्रयत्न करते हैं, उसमें दरार ना आए, कोई तीसरा व्यक्ति ना आए, ये आप ध्यान देते हैं। आप थोड़े से सस्पिशियस भी हैं अपने रिलेशनशिप को लेकर, और वहीं आप सोचते हैं कि मैं अपने प्रोफेशनल फील्ड में दूसरों से कैसे आगे रहूं। तो हर वक्त आपके माइंड में एक छोटा सा कंपटीशन चलता रहता है कि उससे बेहतर मैं कैसे करूं, अपने आप को कैसे सिद्ध करूं, अपने आप को कैसे प्रूफ करूं। तो अगर आप ये चीज़ें छोड़कर और अपने प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ को एक रूपता में लेकर आएँ और आप सोचें मैं कल से बेटर कैसे हो सकता हूँ, और एक घोड़े की तरह जैसे घोड़ा जो होता है इधर उधर नहीं देखता, अपनी प्रगति को देखता है, तो आपके जीवन में थोड़ा सा बदलाव आने के चांसेस हैं। नहीं तो आपकी दोनों दिशाएं विपरीत हैं, तो आपका जो है सोल प्लान से आप डिविएट होने वाले हैं। तो जब भी आपके जीवन में दो रायें आ जाए, प्रोफेशनल और पर्सनल, बिल्कुल अलग-अलग, तो आपको बड़ा केयरफुल रहने की ज़रूरत है। तो थोड़ा सा सोच कर चलिए कि मुझे आगे क्या चलना है। अब आते हैं हम आपके ओरेकल रीडिंग की तरफ। तो ओरेकल रीडिंग में क्या कार्ड्स निकले हैं देखते हैं। ये आपके कार्ड्स हैं। तो आपके लिए निकला है वेल फिश। वेल फिश क्या कहता है? It is easy for me to hear subtle sounds that help me create my reality. I receive message and guidance through intuitive hearing and sound. I transfer the inner depths of my consciousness to remember my truth and align my soul. तो जैसे कि मैंने कहा, आपको अपने अंतरात्मा की ओर ध्यान देने की ज़रूरत है। इर्द गिर्द के होते हुए साउंड्स को, अपने दिल की धड़कन को चुपचाप बैठ के सुनने की कोशिश करिए। क्या आपका दिल कह रहा है, कौन से शरीर में ऐसी तरंगे हो रही हैं जिसको आपने आज तक नहीं महसूस किया। शरीर के हर एक बॉडी पार्ट की तरंगों की फ्रीक्वेंसी अलग होती है, हर एक की आवाज़ अलग होती है। जैसे आपने देखा होगा गुड़गुड़ाहट, फुटफुड़ाहट, आपको खुजली होना, पेट में सरसराहट, पेट में जब भूख लगती है तो अलग सी फ्रीक्वेंसी होती है, और जब पीठ दर्द होता है तो उसकी फ्रीक्वेंसी भी अलग होती है। तो हर दर्द की एक व्याख्या है, हर दर्द की एक कहानी है। तो हर वो दर्द क्या कहना चाहता है ये आपको देखने की ज़रूरत है। तो देखते हैं इस हफ्ते आपके लिए एंजलिक ब्लेसिंग्स और miracles क्या आने वाले हैं। तो मिरेकल आपके आने वाला है क्वीन ऑफ माइकल, जो कि बताता है कि प्रोफेशनल लाइफ में आप बहुत ही ब्रिलियंट, अपने आप को आत्मनिर्भर और दूरदर्शी, और कभी-कभी वहाँ आप हंसी मजाक करते हुए भी दिखते हैं। आपको एग्जैक्टली पता है कि प्रोफेशनल लाइफ में मेरा क्या गोल है, मुझे कैसे अचीव करना है, क्या मेरी स्ट्रैटेजी होगी, क्या मेरी प्लानिंग होगी, कैसे मैं अपने आप को बॉस को प्रूव करूँगा, कैसे मैं आगे निकल सकता हूँ। ये आपके दिमाग में 24 घंटे प्लानिंग चलती रहती है और आपके जीवन में एट प्रेजेंट में जो आपके हेल्थ के लिए थोड़ी सी इमोशनल इंस्टेबिलिटी की वजह से कई बार स्ट्रेस आता है और आप सोच में पड़ जाते हैं कि मेरा ये सर दर्द क्यों हो रहा है, मुझे थोड़ा सा माइग्रेन की शिकायत क्यों आ रही है। ये छोटी छोटी चीज़ें आपके जीवन में होती हैं। कभी आप ध्यान नहीं दे पाते तो चोट लग जाती है, कभी बार आपकी गाड़ी ख़राब हो जाती है। ये सब इसलिए होता है जब आपके पास माइंड बॉडी अलाइन नहीं होता, आप एक ही डायरेक्शन में काम करते हैं। दूसरे बाकी जो आपके तीन लेयर्स हैं, प्रोफेशनल, इमोशनल, फिजिकल, उन पर आप ध्यान नहीं देते तो ऐसी चीज़ें होने लगती हैं आपके जीवन में। तो क्या करने की ज़रूरत है? मिरेकल्स क्या आने वाले हैं आपके जीवन में? सक्सेस, आपको ज़रूर प्रमोशन मिलने वाला है, विंग्स मिलने वाले हैं। अगर यही विंग्स आप अपने फैमिली लाइफ में भी ले आए तो चार चांद लग जाते हैं। उतना ही अपने वाइफ को मान सम्मान दीजिए, क्योंकि वाइफ जो है सिक्स नंबर का कारक है, वीनस का कारक है, लक्ष्मी का प्रतीक है, धन धान मटेरियलिस्टिक वेल्थ का प्रतीक है। अगर आप घर की लक्ष्मी को उतना ही मान सम्मान देते हैं तो आपके जीवन में सुख शांति उतनी ही बढ़ती है। तो आपके वाइफ के साथ आपको कम्युनिकेशन इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। और जैसे मैंने कहा, क्योंकि आप एक ही फ्रंट पे काम कर रहे हैं, दूसरे फ्रंट को आप निगलेक्ट कर रहे हैं, तो बार बार संकेत आ रहा है आपको अपने सोल पर्पस को ढूंढने की ज़रूरत है। What is your purpose in life, what is the purpose. आपको तीनों धर्म निभाने की ज़रूरत है, आपके शरीर का धर्म, कुटुंब का धर्म, फैमिली का धर्म और आत्मा का धर्म। जब आप ये तीनों निभाते हैं तभी आपका लाइफ का पर्पस फुलफिल होता है। ये धरती एक स्कूल है, आध्यात्मिक उन्नति करना उतना ही जरूरी है जितना आप जीवन में मटेरियलिस्टिक बेनिफिट। तो आपके लिए देखिए फिर से एक और कार्ड आया है, संकेत दे रहा है कि ये टाइम बिल्कुल सही है, आपकी आध्यात्मिक उन्नति को शुरू करिए, किसी गुरु के संपर्क में रहिए, थोड़ा ध्यान करिए, बुद्धा की टीचिंग्स को लीजिए और धर्मा की तरफ बढ़िए। फिर से डिवाइन पर्पस, देखिए फिर से सिंक्रोनिसिटी, ये जो ग्रुप नंबर थ्री है उनको अपने लाइफ पर्पस की तरफ काम करने की ज़रूरत है, अपने सोल पर्पस की तरफ काम करने के लिए। जैसे कि मैंने कहा, हम माइंड बॉडी सोल को अलाइन करने का तरीका बताते हैं, मेडिटेशन सिखाते हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट ये हमारी वर्कशॉप होती है। आप हमसे कंसल्टेशन बुक करके भी जान सकते हैं। तो आपके लिए जो एनिमल आया है, step out of the dark into the light, यानी कि आत्मा की प्रगति के लिए आपको अपने अंधेरे से बिल्कुल निकलने की ज़रूरत है। तो ये थी ग्रुप नंबर थ्री की रीडिंग। आशा करती हूँ आपको ये रीडिंग और ब्लेसिंग्स और चार्म्स पसंद आए होंगे। अब हम चलते हैं आपके बोनसेस की ओर, देखते हैं क्या है आपका बोनस और क्या है आपकी रीडिंग।
तो आपके लिए आया है जैक ऑफ स्पेड्स। कोई व्यक्ति आपके जीवन में एक नई हलचल, नई प्रगति लेके आने वाला है। ये आपका रिलेटिव हो सकता है या आपसे छोटा व्यक्ति हो सकता है, चाचा का, मामा का बेटा हो सकता है या कजिन हो सकता है, वो आपके घर आने वाले हैं। तो आपके लिए फिर से सिक्स नंबर आया है। स्मॉल चेंजेस एंड इम्प्रूवमेंट्स आपके लाइफ में आने वाले हैं। आपके लिए यूनिवर्स के मैसेज हैं कि आपको भगवान जो है अपनी प्यारी प्यारी आंखों से देख रहे हैं। आप जो चाहते हैं जीवन में वो आप प्राप्त करेंगे। आपके लिए एफर्मेशन आया है my best self. So I trust what I am doing, what's the best for me and being the happiest version of myself, my life. That means I can let go all of my worries about the future, knowing that my only job is to be happy in this moment. तो इस मोमेंट में मुझे हैप्पीनेस करने की बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो आपके लिए कुछ हैबिट्स, कुछ फ्रूट्स निकाले हैं मैंने। तो इस समय आपको क्या फ्रूट अवॉइड करना है या आपके लिए हेल्थ के लिए क्या अच्छा है, देखिए आपके लिए पपाया है और पाइनएप्पल, दोनों फ्रूट्स अच्छे हैं। आप दोनों फ्रूट्स को भी खा सकते हैं, पर एक्सेस में कुछ भी मत खाइए। One piece a day will enjoy. इसमें काफ़ी एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं पाइनएप्पल में। ये जिनको भी डायबिटीज़ है उनको ज़रूर खाना चाहिए और जिनको भी कॉन्स्टिपेशन है उनको पपाया ज़रूर खाना चाहिए। तो आपके लिए दो फ्रूट्स आए हैं। आप कौन से गेम खेलना चाहते हैं या गेम कौन सी गेम बार बार देखना चाहते हैं, ये आपका फेवरेट गेम हो सकता है और इसको देखने से भी आपके हार्मोन्स जो हैं बहुत ही बढ़ जाते हैं। बैडमिंटन है और आपका है वॉलीबॉल। तो ये दो गेम्स या दो दो स्पोर्ट्स आपके बहुत बचपन में बहुत प्रिय रहे होंगे और इन जिनको आपने अब छोड़ दिया है तो आप इनको फिर से शुरू कर सकते हैं। तो आपके लिए गुड हैबिट्स में आया है नहाना। सो, जितना आप शरीर को स्वच्छ रखेंगे, आ, कुछ ऑयल की मसाज करके भी आप अच्छे परफ्यूम्स या कुछ अच्छा बॉडी वॉश लगा के भी नहा सकते हैं। इससे शरीर आपका सुगंधित रहेगा और महकता रहेगा। ये एक अच्छी हैबिट है। और दूसरी हैबिट, अच्छे से हैंड वॉश करके, जितनी बार आप हैंड वॉश करेंगे, कभी आपने क्यारी का काम किया, कभी आपने सब्जियां काटी, तो उतनी बार आप हैंड वॉश करिए नॉर्मल साबुन से, तो आपके हैंड्स क्लीन रहेंगे, नेल्स क्लीन रहेंगे, इससे आपकी हेल्थ भी अच्छी रहेगी। अब हम देखते हैं आपके चार्म्स और लेटर्स क्या आए हैं। तो देखते हैं चार्म्स और लेटर्स क्या आए हैं।
तो आपके लिए चार्म आया है रेडियो, आपके लिए एंजलिक ब्लेसिंग्स, आशीर्वाद आया है, आपके लिए आया है डांस। तो ये थे आपके कुछ लेटर्स। देखिए आप, ये किसी का भी व्यक्ति का नाम हो सकता है और कुछ लेटर्स ऐसे हैं जैसे ई आया है, डब्ल्यू आया है, या तो आप किसी वेडिंग में जा रहे हैं डब्ल्यू ई डी, या आप किसी अपने ऊपर ध्यान दे रहे हैं, मी वर्ड बना है और के आया है आपके लिए। L O T lot of things हो सकते हैं, लेट हो सकता है, डी डी ओ डॉग हो सकता है, डॉट हो सकता है। देखिए आप क्या आपको रेजोनेट करता है, कोई आपके लिए वर्ड बन रहा है तो देखिए ये आपके वर्ड्स हैं। और चार्म्स में आपके लिए आया है, आप या तो शूज़ खरीद कर कुछ डांसिंग कर रहे हैं या आपको डांस का बहुत शौक है तो ये डांसिंग एंजल आई है। आप कहीं उड़ने वाले हैं, कोई ट्रैवल करने वाले हैं, एंजलिक विंग्स आए हैं, ब्लेसिंग्स आए हैं। आपके पास आया क्राउन, यानी कि क्राउन चक्रा पर आपको काम करने की ज़रूरत है। ये ये भी दर्शाता है आपको कहीं मान सम्मान मिलने वाला है, क्राउन मिलने वाला है, अप्रिसिएशन हो सकता है। आप कोई म्यूज़िक सुनने वाले हैं इसलिए आपको रेडियो आया है। पर्ल यानी कि आपको पर्ल गिफ्ट मिलने वाला है या आप किसी को गिफ्ट देने वाले हैं। ये बोटाई भी हो सकती है, आप किसी को बोटाई गिफ्ट दे रहे हैं। और आपके पास प्रोटेक्शन का, एंजलिक ब्लेसिंग्स का ये आया है, तो ये बहुत ही गुड साइन होता है। और जो आपके नंबर्स आए हैं बहुत ही अच्छा, कई लोग इसको अनलकी मानते हैं पर मेरे लिए बहुत ही लकी नंबर रहा। मेरी बहुत सारे जीवन की बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट जो है थर्टीन नंबर पर हुई हैं। तो तेरह नंबर जो है ये एक ऐसा नंबर है कि आपके जीवन में कुछ नया अनफोल्ड होने वाला है, नई चीज़ों का आगमन को दर्शाता है थर्टीन, और आपके जीवन में नई अपॉर्चुनिटीज़ आने वाली हैं। टू नंबर रिलेशनशिप की ग्रोथ को दिखाता है। तो ये थी आपके कुछ चार्म्स और कुछ लेटर्स। आशा करती हूँ आपको ये पसंद आया होगा रीडिंग। सो ये थी ग्रुप नंबर थ्री वालों के लिए reading. So how did you like all three readings, one two and three? तो ये था हमारा आज Christmas स्पेशल। तो आज हमने देखा स्टार, स्टार और Christmas ट्री। आपको हैप्पी Christmas 25 तारीख की। और अगला जो हमारी रीडिंग होगी वो पूरे ईयरली प्रेडिक्शन के ऊपर होगी कि आने वाला 2024 साल आपके लिए कैसा रहेगा। तो ये थी आज वन टू एंड थ्री की रीडिंग। तो जिसने भी टू चूज़ किया उसके लिए जीसस थे, जिसने भी चूज़ किया थ्री उनके लिए मदर मेरी थी।
तो ये था टू जीसस क्राइस्ट और वन था हमारा होली स्पिरिट। तो वन टू एंड थ्री आपको जैसे भी पसंद आया हो तो ये था। Thank you very much for this beautiful reading of one two and three. तो मिलते हैं एक और पिक कार्ड रीडिंग के साथ। आप सभी को थैंक यू वेरी मच।